दोस्तों आपने जब भी समुदर में पुल देखा होगा तो आपके मन में सवाल आया होगा कि आखिर ये बना कैसे है तो वैसे तो अंडर वाटर ब्रिज बनाने के काफी तरीके हैं पर जिसे सबसे जादा यूज किया जाता है उसे कॉफन डॉम कहते हैं इसमें इंजिनियर्स एक राउंड शेप का सरकल बनाते हैं और फिर उसे वही फिट किया जाता है जहां ब्रिज का पिलर बनाना है फिर उसमें से पूरे पानी को पम के थ्रू निकाल लिया जाता है जिससे वहाँ इतनी स्पेस बन जाती है कि वहाँ अराम से पिलर को खड़ा कर सकते हैं बाकि इंजिनिर्स कितनी मेनत के लिए एक लाइक तो बनता है